हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अक्सर महिलाएं ये कमेंट करती है कि प्रेग्नेंट होते ही वो पहले सप्ताह के कौन-कौन से लक्षण होते हैं जिससे हम समझ सकते हैं पीरियड मिस होने से पहले कि हमें गर्भधारण हो चुका है। मैं इस वीडियो में आपको first week of pregnancy symptoms बताने वाली हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने भी फेस किया है। इवेंचुअली हर महिला जो गर्भवती हो जाती है उनको ये सारे लक्षण महसूस होते ही हैं। इसमें सबसे पहला लक्षण ये होता है फ्रेंड्स कि आपको पैरों में बहुत ऐंठन होती है। आप सुबह उठती हैं उसके बाद ही आपको बहुत वीकनेस लगता है और पैरों में खास करके काफ़ी ज़्यादा ऐंठन सी होती है, जो बहुत ज़्यादा आप बहुत लॉन्ग डिस्टेंस अगर पैदल चलती रहें और उसके बाद एक खिंचाव सा महसूस होता है ना, वैसा ही आपके पैरों में हो सकता है। ये क्यों होता है, इसके साइंटिफिक रीज़न होते हैं। जब आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होती है आपका यूट्रस नीचे की तरफ होता है और बॉडी में जो ब्लड का सर्कुलेशन होता है वो नीचे की तरफ यानी पेल्विक फ्लोर की तरफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि आपके यूट्रस तक ब्लड का फ्लो पहुंचाना है और वहाँ पे एक भ्रूण को अच्छे से डेवलप करना है। तो इसकी वजह से आपके ब्रेस्ट में और आपके पैरों में काफ़ी ज़्यादा टेंडरनेस हो सकता है। खास करके पैरों में, कमर में बहुत दर्द होता है। अगर आप सुबह सो करके उठेंगे उस टाइम भी आपको दर्द का एहसास होगा और उठते से ही काफ़ी ज़्यादा वीकनेस भी फील होगा, क्योंकि बॉडी जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड काफ़ी ज़्यादा सप्लाई करती है तो आपके शरीर काफ़ी जल्दी जल्दी थक जाता है। इसके अलावा जो दूसरा रीज़न होता है वो होता है कैल्शियम की कमी होना। कैल्शियम की कमी की वजह से बोन्स स्ट्रांग नहीं रहते हैं और महिलाओं में बोन डेंसिटी कम होने की काफ़ी सारी संभावनाएं होती हैं, क्योंकि महिलाएं अपने हेल्थ पे ज़्यादा कॉन्शियस नहीं होती हैं। इसकी वजह से हाथों में, पैरों में दर्द, कमर में दर्द की शिकायत हमेशा बनी रहती है। तो ऐसी कंडीशन में जब आपको ऐसा लगने लग जाए वन वीक पहले कि आपको ऐसा कुछ फील हो रहा है, तो आप अनार का जूस पीना चालू करिए। कैल्शियम से जो भी निर्मित चीज़ें होती हैं, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट है, इसमें कैल्शियम बहुत अच्छा होता है, दूध में, दही में, छाछ में, वो सभी चीज़ लेना आपके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट है। और जो हमारा दही होता है वो प्रोबायोटिक होता है, तो ये आपकी प्रेगनेंसी को भी सेफ रखता है, इन्फेक्शन से बचाता है। इसीलिए आपको प्रेगनेंसी के दौरान जैसे ही first week of symptoms feel होने लगे वैसे ही इन हेल्दी चीज़ों को लेना चालू कर देना है। इससे आपको वो सारी परेशानियां जो बहुत ज़्यादा होती हैं वो कम हो जाएंगी। इसके अलावा जो दूसरा लक्षण होता है दोस्तों, वो हमेशा ब्रेस्ट के अंदर और पेट के अंदर होता है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपके प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई हैं। ब्रेस्ट आपके जो बच्चे हैं उसको दूध पिलाएगा डिलीवरी के बाद, और आपका यूट्रस जहाँ पे बच्चा पूरे नौ महीने के लिए ग्रो करता है। तो जो फ्रेंड्स दो बदलाव हैं इनमें, ब्रेस्ट में टेंडरनेस होना या फिर आपके लोअर एब्डोमिनल में क्रैम्प होना, ये भी साथ ही साथ होने लग जाती है। कई सारी महिलाओं की अगर प्रेगनेंसी हार्मोन बहुत तेज़ी से बढ़ जाती है, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन पीरियड मिस होने से पहले ही, तो उनमें काफ़ी ज़्यादा थकावट होना, जी मिचलाना, मॉर्निंग सिकनेस होना, चक्कर आना, घबराहट होना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बार बार यूरिन आना, आपको बहुत ज़्यादा हेडेकनेस होना, इसके अलावा भी बहुत सारे लक्षण होते हैं, वो कोई भी लक्षण अपीयर हो सकते हैं। अगर मैक्सिमम आपको काफ़ी सारे लक्षण महसूस हो रहे हैं तब आप समझ जाइए कि प्रेगनेंसी के ही लक्षण है। ऐसी कंडीशन में अपने मन से कोई भी मेडिसिन का सेवन ना करें। कई बार प्रेग्नेंट होने के बावजूद भी प्रेगनेंसी ख़राब हो जाती है मेडिसिन लेने की वजह से, क्योंकि मेडिसिन के साइड इफेक्ट होते हैं। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, इन लक्षणों को महसूस कर रही हैं, तो आप एक अच्छे गायनो को मिले, उसके बाद ही आप कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब की हुई ही ले। तो I really hope कि ये वीडियो आपके लिए बेहद इन्फॉर्मेटिव थी। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकती हैं। और इसी के अलावा इस वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, thanks for watching.